हम छत पे बैठे थे सब लोग तो जब कल जिस टाइम लेके गए चार बजे की बात है करीब।
कब?
छत पे बैठे थे तो हमने सोचा छत पे जब ऊपर देखा सीढ़ी लगा रहे हैं तो हम नीचे आ गए थे। तो दरवाज़ा अगर शांति से खोल लो खोल लो और ना तो ना खोल लो तो कोई बात नहीं ना हम दरवाज़ा तोड़ दो। हमने खोल लिया हमने कहा भाई हम तो किराएदार हैं।
कौन कह रहा था ये बात?
पुलिस वाले कह रहे थे।
कितने पुलिस वाले थे?
वो मैंने देख रहे तीन चार तो पूरी मिनट आई हुई थी यहाँ पे फिर दरवाजे तोड़े सब कुछ करा। हमने दरवाज़ा खोल लिया हमारे हस्बैंड ने दरवाज़ा खोल हम तो किराएदार हैं हम तो फंस गए हैं यहाँ पे। तो मैंने कहा मेरे आदमी को छोड़ दो छोड़ दो उन्होंने कहना शाम तक पहुँचा दूँगा शाम से कहते नौ बजे पहुँचा दूँगा अभी तक उनका कोई पता नहीं है कहाँ जा रहे
आप लोग थाने नहीं गई।
नहीं मैं ना गई। कैसे करके जाऊँ कर्फ्यू लगा हुआ कोई मुझे मार दे मेरे बच्चों को मार दे।
क्या करते हैं हस्बैंड आपके?
पहले मजदूरी कर करते।
क्या नाम बताया आपने हस्बैंड का?
रियाज अहमद।
मार मार मारे भी हैं?
हाँ यहाँ पे मारा फिर उसका गाय तोड़ कर मारा फिर तीन चार दफे तो मैंने देखा मारता उसका गाय की फिर मुझे पता नहीं कितना।
अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अभी ये वीडियो में जो आप देख रहे थे, एक औरत इंटरव्यू दे रही है। ये औरत हल्द्वानी की है। कुछ दिन पहले हल्द्वानी में मुसलमानों की मस्जिद और मदरसों पर बुलडोज़र चलाया गया, जिसके विरोध में हल्द्वानी के मुसलमान लोग प्रोटेस्ट किए और उसके ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद किए, जिसके नतीजे में बहुत सारा हंगामा हुआ और सब लोगों का जानी और माली नुकसान भी हुआ। खैर, ये जो कुछ हुआ नुकसान वो बहुत ही अफसोसनाक है, इसकी कोई तायीद नहीं कर सकता। लेकिन असल जो बात है मस्जिद और मदरसे की, वो ये है कि कोर्ट में ये समाअत चल रही थी कि वह मस्जिद और मदरसा इलीगल है या लीगल है, उसे तोड़ा जाए या नहीं तोड़ा जाए। लेकिन कोर्ट का फैसला आने से पहले ही वहाँ कि प्रशासन के ज़रिए उसको तोड़ दिया गया। इसी के विरोध में मुसलमानों ने इकट्ठा होकर इसका विरोध किया और इसके ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद की। नतीजा ये हुआ कि मुसलमान की आवाज़ बुलंद करने पर और <clears throat> एहतजाज करने पर पुलिस इन लोगों पर लाठी चार्ज करने लगी, जो कि बिल्कुल ही गलत है। और मुसलमानों को दिन ब दिन बहुत सताया जाने लगा और अफसोसनाक ख़बर ये आने लगी कि वहाँ पर जो पुलिस प्रशासन का इंतज़ाम किया गया था, प्रोटेस्ट करने की बुनियाद पर पुलिस वालों ने औरतों पर भी लाठीचार्ज की, जो कि बिल्कुल ही गलत है। अभी भारत में, पूरे भारत में जो माहौल अभी चल पड़ा है वो मुसलमानों के ख़िलाफ़, वो किसी से छुपी हुई बात नहीं है।
और अक्सर मकामात पर मुसलमानों को सताया जा रहा है और उन्हें तकलीफ़ दी जा रही है। मस्जिद, मंदिर, मदरसा, ज़मीन, घर, बुलडोज़र, ये सब चल रहा है और इलेक्शन सामने आने वाला है। तो ऐसे बुरे हालात में जब मुसलमानों के ख़िलाफ़ काम शुरू लोग कर चुके हैं और मुसलमानों को तकलीफ़ देने की तैयारी कर रहे हैं और तकलीफ़ दे भी रहे हैं, जुल्म बरबरीत कर रहे हैं, ऐसे में एक मुसलमान होने के हैसियत से सबकी ज़िम्मेदारी बनती है कि इकट्ठा होकर के इसका मुकाबला किया जाए। उधर किसान का मसला है, हुकूमत किसान को भी सता रही है। खुलासा यह है कि भारत का जो भी माहौल है वो बहुत ही दर्दनाक है और लोगों पर जुल्म बरबरीत ढाया जा रहा है। इसीलिए ऐसे वक्त में जो विपक्ष के लोग हैं वो सरकार के ख़िलाफ़ संविधान के अनुसार, संविधान के मुताबिक, कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक सरकार के ख़िलाफ़ अपनी आवाज़ बुलंद करें और जो सच हो उस सच पर चले और सच का साथ दे और कोर्ट कचहरी का, अदालत का सहारा लेकर के अपनी बात को मनवाए। और जहाँ जहाँ गैर कानूनी बताकर बुलडोज़र चलाया जा रहा है उसके खिलाफ भी लोग मुत्तहिद होकर के कोर्ट जाए। क्या अभी कोर्ट का फैसला आता नहीं है और अपनी ताकत की बुनियाद पर बुलडोज़र के ज़रिए, चाहे वो गरीबों का घर हो या मस्जिद हो या मदरसा हो, कुछ भी हो, गिरा दिया जाता है, जो कि इलीगल तरीके से ये लोग कर रहे हैं। लिहाजा ऐसी सूरत में जब तक कोर्ट का फैसला नहीं आ जाता है, किसी को इसकी इजाज़त नहीं हो सकती कि किसी के घर को तोड़े या मस्जिद, मदरसा, इबादत खाना को तोड़े। लिहाजा ऐसी सूरत में जब माहौल ख़राब होता जा रहा है, हर एक की ज़िम्मेदारी है, चाहे हिंदू हो या मुसलमान। अगर मुसलमान के ख़िलाफ़ कोई काम कर रहा है जो इलीगल है या कोई हिंदू के ख़िलाफ़ कोई काम कर रहा है जो इलीगल है, तो ऐसी सूरत में हिंदू मुसलमान सबको मिल करके गलत करने वाले के ख़िलाफ़ कदम उठाना चाहिए और अदालत का सहारा ले करके सही फैसला करवाना चाहिए और हुकूमत को जवाब देना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम।